हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है adda247 पर Vaibhav Srivastava के साथ, और उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। फटाफट आ जाइए यार और हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। दरअसल आज के जो टॉपिक है वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फॉर IBPS PO interview, यानी कि IBPS PO interview के लिए जो हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं बैंकिंग सेगमेंट में, बैंकिंग अवेयरनेस से रिलेटेड वो सारी चीजें हम आपसे डिस्कस करेंगे। और दरअसल ये हम अपने एंड से नहीं, ये दरअसल पुराना है, यानी कि पुराना इन द सेंस कि अभी जस्ट तुरंत एसबीआई पीओ का इंटरव्यू कंप्लीट हुआ, तो उससे रिलेटेड जो जो टॉपिक है, क्वेश्चंस पूछे गए कैंडिडेट से, उसी को पॉइंट आउट करके एक उसके बिहाफ पर एक बेस के तौर पर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि क्या क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, किन किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी जो नए दोस्त हैं उनसे गुजारिश होगी कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लाइव नोटिफिकेशन क्लासेस की मिलती रहे। ओके, तो आते हैं यार, स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा आप सभी के सभी लोग चैंप, ताकि आप लोग आ, आपकी ये लाइक वीडियो में रहे और कल को जब आप रिवीजन में जाओ, क्योंकि अभी मेंस का रिजल्ट आ गया है, अब आप, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उस टॉपिक को पढ़ना स्टार्ट कर दिए होंगे कि इस, इस टॉपिक को कवर कर लेते हैं कि इंटरव्यू में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो आते हैं, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें अभी जो सिनारियो चल रहा था, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एसबीआई पीओ इंटरव्यू, यहां पर हम आपको क्वेश्चन बहुत सारी चीजें नहीं डिस्कस करेंगे, इनफैक्ट क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अभी में एसबीआई ने एक डिक्लेरेशन कराया था कैंडिडेट से कि आपको आ, किसी डिस्क्लोज नहीं करना है कि आपसे क्वेश्चन क्या किए गए। तो आपसे जहां तक है IBPS PO में भी ऐसा डिक्लेरेशन होगा। तो बहरहाल अब तो इंटरव्यू कंडक्ट हो गया, कंप्लीट हो चुका है एसबीआई पीओ का, तो हम लोग अब डिस्कस कर ही सकते हैं। और आपको बता दें कि दरअसल क्या क्या टॉपिक रहा था, क्या क्या रहा, किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आए गए, तो बस स्लाइटली हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं, बस आप देखते चलिएगा यहाँ पर। ठीक है, अगर आपका इंटरव्यू है तो आपके लिए एड ऑन हो जाएगा, ये यूजफुल होगा बहुत ज्यादा। दोस्तों न्यू गवर्नमेंट स्कीम्स, अब आपको लगेगा न्यू गवर्नमेंट स्कीम लिखा है सर ने यहां पर, और यहां पर प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में डिस्कस किया जा रहा है। एग्जैक्टली चैंप, आपको बताना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री जनधन योजना अभी आपने देखा होगा एक नया माइलस्टोन टच किया, 50 करोड़ प्लस अकाउंट्स ओपन हुए इसमें। महिलाओं का सबसे ज्यादा इसका जो अकाउंट ओपन करने वाली हैं वो महिला हैं, एक सर्टेन परसेंट। तो इनसे क्वेश्चन पूछा गया कि जनधन योजना के बारे में आप करेंट अभी जो रिपोर्ट आया है कि गवर्नमेंट की ओर से वो कितना आ रहा है, इसमें महिलाएं कितना अकाउंट ओपन की, कितने अकाउंट अब तक माइलस्टोन अचीव हुआ गवर्नमेंट की ओर से, एंड uh, इसमें ओवरड्राफ्ट कितने का मिलता, टोटल इंश्योरेंस कितने का है, आफ्टर डेथ कितना, एक्सीडेंटल कितना, कितने साल कंप्लीट हुए। तो ये रहा उन्नति भारत अभियान। अभी आ, आ, विकसित भारत, दरअसल ये उन्नत और विकसित ऐसे आते हैं, विकसित, ठीक है। अभी हम आप पीएम मोदी ने आपने देखा होगा दो तक की बात कही थी, उसके लिए बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च किए गए, उस अभियान के बारे में पूछा गया, कैंपेन के बारे में पूछा गया। पीएम सूर्योदय योजना के बारे में पूछा गया जो 22 जनवरी को पीएम मोदी ने लॉन्च किया था अयोध्या से, इस स्कीम के बारे में पूछा गया। पीएम विश्वकर्मा के आ, के बारे में पूछा गया। तो आपसे जो करंट रिसेंट के जो स्कीम्स हैं, जो हाईलाइटेड स्कीम्स हैं, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुए, उससे रिलेटेड क्वेश्चन यहां पर देखने को मिले, ठीक है। फिर आता है दोस्तों ट्रेंडिंग टॉपिक और टर्म्स, क्रिप्टो करेंसी। यार क्रिप्टो करेंसी अभी ट्रेंडिंग में तो नहीं है, बट हाँ आपके आ, ऐसे कह सकते हो एक टर्म है जो आपके आए दिन आ, ये आपसे क्वेश्चन काउंटर हो रहे हैं। अभी एक कैंडिडेट से पूछने बात हुई थी तो उन्होंने बोला कि उनसे क्रिप्टो करेंसी के बारे में पूछा गया। एनपीए एक ऐसा टॉपिक है जो हमेशा ट्रेंडिंग में रहता है बैंक के लिए। किसी भी बैंक के इंटरव्यू में जाते हो, कह सकते हो ट्रेंडिंग नहीं भी होता तब भी वो इंटरव्यू पैनल जो होते हैं वो ट्रेंडिंग वाले क्वेश्चन के नाम पे वहां पे एनपीए क्वेश्चन करते ही हैं आपसे। KYC, money laundering, inflation, deflation, FDI, ETC. अभी वर्तमान समय में अभी रिटेल इन्फ्लेशन क्या रेट है, बहुत सारी चीजें हैं आपसे जो इन्फ्लेशन के बारे में और डिफ्लेशन, इन्फ्लेशन से रिलेटेड स्टैगफ्लेशन, डिफ्लेशन, ये कई सारे टर्म्स आपके अभी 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 हाल ही में क्वेश्चन पूछे गए। अगला पॉइंट दोस्तों रिसेंट इवेंट्स। इवेंट्स की बात करें मालदीव इशू, मालदीव से रिलेटेड जो अभी इश्यूज थे, यानी कि वहां के प्रेसिडेंट के बारे में पूछा गया और जिन मिनिस्टर्स का वहां से बर्खास्त किया गया, सस्पेंड किया गया, उनके बारे में उनका नाम पूछा गया दो मिनिस्टर्स का, ठीक है। लक्षद्वीप टूरिज्म के बारे में पूछा गया, ठीक है। बैंकिंग स्कैम्स के बारे में पूछा गया, रिकैपिटलाइजेशन ऑफ बैंक्स के बारे में पूछा गया क्या होता है। और अभी बैंकों के, अभी देखो आप IBPS PO के लिए जा रहे हो तो आपको बताना चाहेंगे कि IBPS PO के लिए अगर आप जा रहे हो तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होगा कि सपोज that आपने सबसे पहला बैंक का प्रेफरेंस किस बैंक को दिया, तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने पीएनबी को दिया है, बहुत सारे ऐसे होंगे जिसने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को दिया है। तो पीएनबी को क्यों दिया, पीएनबी का अभी कह सकते हो कि प्रॉफिट कितना है, ठीक है। या फिर हम लोग अब बात कर सकते हैं कि बहुत सारी चीजें अभी आपका जो है आपका पीएनबी आपने सेलेक्ट किया तो क्यों पीएनबी ही सेलेक्ट किया, ये सारी चीजें आपको अपडेट रखनी होगी, ये रीजन भी बताना पड़ेगा आपको यहां पर, ठीक है। क्योंकि इंटरव्यू पैनल जो होगी वो आपसे क्वेश्चन जरूर करेगी कि आपने इस बैंक को क्यों सेलेक्ट किया। अब उस बैंक को क्यों सेलेक्ट किया उसके लिए आपको बताना पड़ेगा दरअसल क्या है, क्या बताना पड़ेगा, जैसे आपका उसके डेटा बताने पड़ेंगे, उसका प्रॉफिट बताना पड़ेगा, ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए कितना आपसे उसके बारे में भी पूछा जा सकता है। तो ये सारी चीजें ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट बैंकिंग टर्म्स, ये आए, ये सभी बैंक के इंटरव्यू के लिए, चाहे वो आपका पीओ का हो, आरबीआई ग्रेड बी का हो, या फिर आपका एसबीआई पीओ का है, किसी भी इंटरव्यू में आप जाते हो तो यहां पे नॉर्मल टर्म्स आते ही हैं, सीआरआर, पीएलआर, ठीक है, NPAs, repo rate, reverse repo rate, ETC. अब तो नए नए टर्म्स है, एसडीएफ, इससे के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है, वेरिएबल <coughs> रेपो रेट क्या होता है उसके बारे में पूछा जा सकता है। तो ये सारी चीजें हैं। अगला point, terms related to process having day to day in banks, जैसे टाइप्स ऑफ अकाउंट आप सभी लोग जानते होंगे, टाइप्स ऑफ, सॉरी माफ कीजिएगा चेक की स्पेलिंग गलत हो गया, ठीक है, ये ऑटो का हो गया, करेक्ट हो गया होगा। टाइप्स ऑफ चेक्स, लॉकर्स, अरे यार, cheque versus draft, demat accounts, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आपसे यहां पर पूछे गए गाइस। तो यहां पर ये ध्यान रखना है, जो ये date, day to day in banks, यानी जो uh, दिन, uh, दिनों दिन आपका यानी डे uh, काम होता है पर डे का, वो सारी चीजें आपसे डिस्कस की गई। टाइप्स ऑफ चेक्स में आपके बहुत सारे क्वेश्चंस पॉइंट आउट किए गए। इस बार भी एसबीआई पीओ में भी पूछा गया कई कैंडिडेट से। मेरे को याद है कि दो कैंडिडेट ने जिन्होंने आ, मेरे से बात किया, उन्होंने बताया कि उनके, उनके बारे में, उनसे चेक के बारे में पूछा गया, किसी से एंटी डेटेड, किसी को पोस्ट डेटेड, ऐसे question. Terms related to day to day process in banks, जैसे टाइप्स ऑफ अकाउंट, ये डेली नॉर्मल है, वही सेम चीज है, वही पॉइंट आपका आ गया। लॉकर, चेक वर्सेस ड्राफ्ट के बारे अंतर क्या है, ठीक है, स्पेलिंग माफ कीजिएगा, यहाँ पे स्पेलिंग में मिस्टेक है। डीमैट अकाउंट, ये सारी चीजें। तो आपको ये, ये टर्म्स आपका ये कॉमन है दोनों चीजें, आपसे रिपीटेडली कह सकते हो कि बार बार रिपीट हुआ ये क्वेश्चन, ये टर्म्स जो आपसे पूछे गए। एनीवे, अब हम बात करते हैं दोस्तों बैंकिंग टर्मिनोलॉजीज को। लास्ट टाइम पे भी मैंने एसबीआई पीओ के इंटरव्यू के टाइम पर, उससे एक दिन पहले जब से आपका इंटरव्यू स्टार्ट होना था, तो मैंने आपको पहले भी इन्फॉर्म किया था कि ये, ये टॉपिक आप एक बार कवर कर सकते हो। दरअसल वो टॉपिक कौन कौन से, उसको बताने से पहले आपको बता देंगे इस कि आपका IBPS PO का इंटरव्यू बैच आ चुका है। ये बैच आपका सेवेंथ ऑफ फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, सात फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। पहले हमें लगा कि नौ फरवरी से था, तो बीच में उसको वापस से आ, हम लोग प्रीपोन किया मैंने, हम लोगों ने। इट्स सेवेंथ ऑफ फैब, सात फरवरी से होगा। इसमें आपको दो ऑनलाइन मॉक मिल रहे हैं, दो ऑनलाइन मॉक मिलेगा, एक ऑफलाइन मॉक मिलेगा आपको। क्या मिलेगा? एक ऑफलाइन। ऑफलाइन में आपको अड्डा के ऑफिस हम लोग बुलाएंगे, वहां पर आपको, आपको आ, हम स्पेशली मैं, मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूं कि वहां पर हम आपको आ, आपको सारी क्लासेस यानी कि बैंकिंग के जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं या करंट सिनेरियो में जो करंट के टॉपिक्स हैं, जो बर्निंग इश्यूज हैं, उन सब के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे सारी पैनल, सारी टीम के साथ। सारी टीम इन द सेंस कि आप सभी लोग रहोगे, हमारे पैनल भी रहेंगे। तो पैनल खाली नहीं होते, उस समय मॉक ले रहे होते हुए, तो हम आपको क्लासेस के थ्रू आपको सारी चीजें अपडेट कराएंगे ऑफलाइन, बिल्कुल प्रैक्टिकली बैठ के। जैसे हम आप, अब आपने देखा होगा वीडियोज वगैरह में आते ही रहते हैं, शॉर्ट्स वगैरह में, हमने इसके पहले भी क्लासेस ले ली है वहां पर एसबीआई पीओ के लिए भी, आप में से बहुत सारे लोग आए भी होंगे इनफैक्ट, ठीक है। तो मॉक भी होगा आपका यहाँ पर, आपके ये फॉर्मर पैनलिस्ट भी रहे हैं ये सब, जो आपके कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में आईबीपीएस में किसी न किसी ईयर में ये पैनल भी रहे, पैनलिस्ट भी रह चुके हैं, ठीक है। तो आप जुड़, जुड़ सकते हो इस बैच के साथ। इसमें कोड आपको याद रखना वाई थ्री जीरो सेवन। दोस्तों आपको ऑनलाइन क्लासेस भी मिलेंगे मेरी, साथ ही साथ आपके पैनल का भी क्लास मिलेगा और पर्सनालिटी डेवलपमेंट की क्लासेस भी मिलेंगी आपको, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। अब आते हैं दोस्तों बैंकिंग के टॉपिक में। तो आपके बैंकिंग के टॉपिक कुछ इस है, ये है। हमने आपको लास्ट टाइम पे एसबीआई पीओ में भी डिस्कस किया था, जैसे कि हमने आपको बताया <coughs> types of account, types of loan, types of ATM, इससे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। फिर आता है दोस्तों आरबीआई। आरबीआई से हिस्ट्री आपसे पूछी जा सकती है, आरबीआई की हिस्ट्री एक, एक दो क्वेश्चन आते हैं हिस्ट्री से, बहुत रेयर आता है, अदरवाइज उसके function, subsidiaries, banking ombudsman, money laundering, जैसे कि आपके इसके पहले इंटरव्यू में पूछा गया। इसमें नाबार्ड से भी रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिल सकता है आईबीपीएस में, इसके एसोसिएट्स नाबार्ड की हिस्ट्री, ठीक है, एंड, uh, uh, आपके आरआरबी, पीएसएल और केसीसी। पीएसएल से क्वेश्चन ज्यादा काउंटर होंगे आपके IBPS PO में, क्योंकि सभी बैंकों को, कुछ कुछ बैंकों को आर नाबार्ड क्या करता है, रिफाइनेंस का भी काम करता है रूरल सेक्टर्स में। तो आपको यहाँ पर पीएसएल टारगेट भी पूछा जा सकता है कि पीएसएल का टारगेट कितना है, ठीक है, एमएसएमई के सेक्टर में कितना है, या फिर सोशल इंफ्रा के सेक्टर में कितना है, ये बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। मनी मार्केट जरूरी नहीं है आपसे पूछा जाए, बट हाँ मनी मार्केट में निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट अगर आप देखते हो तो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के सेक्शन 4, 5, 6 के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। सेक्शन 4 में प्रोमिसरी नोट, सेक्शन 5 में बिल्स ऑफ एक्सचेंज, सेक्शन 6 में आपका चेक आता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ चेक आपको अपडेट करना पड़ेगा। मनी मार्केट के CP, CDs and CM, cash management bill, CMB, या फिर वेज एंड मीन्स एडवांसेस क्या होता है, what is treasury bills, treasury bills कितने प्रकार के होते हैं एंड ऑल, ये सारी चीजें आपसे जरूरी नहीं है आपसे पूछा जाए, क्योंकि एसबीआई पीओ में मैंने एक आ, शायद मेरे को याद नहीं आ रहा है, या फिर जो मेरे को अभी तक याद है, किसी कैंडिडेट से मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स नहीं पूछे गए थे, बस चेक के बारे में पूछा गया था, ठीक है। अगर किसी से पूछा गया हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना आप लोग, ठीक है, ये मेरे लिए एड ऑन होगा आप लोगों को। फिर capital market guys, capital market में जैसा कि मैंने पहले भी बताया, आपसे यहां से बॉन्ड से क्वेश्चन आ सकता है कि masala bond, gilts bond, junk bond, ठीक है। सेंसेक्स निफ्टी से आपको पूछा जाएगा क्या आपको नॉलेज है इसके बारे में, अगर आपने इकोनॉमिक सेक्शन से हो या फिर आपने कभी कर रखा है, आपने अपने सीवी में मेंशन कर रखा है कि आप इसमें काम कर रहे हो, तो आपसे क्वेश्चन काउंटर हो सकता है। अदरवाइज बहुत कम चांसेस है आपसे कि कैपिटल मार्केट की इन सब टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। आपसे पूछा जा सकता है बीएससी के बारे में जानते हो, जानते हो तो दो बताओ ये क्या होता है, निफ्टी क्या है, लाइक कुछ इस तरह से, ठीक है। अगला पॉइंट एनपीए, यार ये पॉइंट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट में आपका डीआरटी डीआरएटी आता है, लोक अदालत होते हैं, लोक अदालत का अमाउंट पूछा जा सकता है, पीसीए क्या होता है, सरफाइसी एक्ट किस ईयर में आया था, ये क्वेश्चन एसबीआई पीओ में इंटरव्यू में था, ठीक है। एंड टाइप्स ऑफ रिस्क के बारे में बताओ, कितने प्रकार के रिस्क हो सकते हैं, कोई तीन प्रकार के रिस्क को एक्सप्लेन करो दो दो लाइन में, ऐसा क्वेश्चन। बेसल नॉर्म्स नहीं पूछा गया था अभी कई सालों से नहीं, कई सालों मतलब कि आ, पिछले साल आईबीपीएस में नहीं आया था और इस साल भी एसबीआई पीओ में अभी तक नहीं आया, एसबीआई पीओ की बात कर रहे हैं, ठीक है। एंड पीसीए आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि पीसीए के बारे में बताओ, पीसीए है क्या चीज, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन होता क्या है, आरबीआई जब भी इनके ऊपर किसी बैंक के ऊपर पीसीए एक्शन लागू करता है तो उस पर क्या क्या रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं, तो ये सारी चीजें बेसिक आपसे अपडेट करना होगा। अगर आप बीकॉम बैकग्राउंड से हो, ठीक है, बीकॉम या एमकॉम बैकग्राउंड से हो आप, तो बैकग्राउंड आपको खंगाल के जाना है, आपको पकड़ लेंगे। पकड़ने का इन द सेंस कि डराने का मकसद नहीं है मेरा, पकड़ने का मतलब क्या है कि आपको चारों तरफ से घेर लिया जाएगा कि भैया आप रेशियो जानते हो, लेवरेज रेशियो क्या होता है, ठीक है, कन्वर्टिबल डिबेंचर्स क्या होते हैं, ऐसे नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स क्या होते हैं, लाइक ऐसे आ, मतलब एक आ, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से, ठीक है। देन उसके बाद आपसे क्वेश्चन आता है कि बैलेंस शीट के बारे में बताओ, कैपिटल क्या है, कैपिटल को उसमें क्यों मेंशन करते हैं बैलेंस शीट में, उस साइड में क्यों मेंशन करते हैं, बहुत सारी चीजें हैं। लेजर के बारे में आप जानते हो, कोई एंट्री करके बताओ। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन मतलब जो फैक्ट फैक्ट वाले बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जो आपने पढ़ा होगा अकेडमी में, वो चीजें आपको कवर कर रखनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा आपके लिए, ठीक है। फिर आता है दोस्तों बजट। यार बजट हम इसलिए बोल रहे हैं, करंट ईयर बजट इसलिए मैंने मेंशन कर रखा है, कल आपका एक फरवरी है तो एक फरवरी आपको ये चीजें पता होंगी, कल बजट पेश होगा वो भी इंटरिम बजट, तो आपको पता होना चाहिए कि दरअसल क्या क्या लाया गया इस बजट में, क्या था, वोट ऑन अकाउंट क्या होता है। आपसे आ सकता है कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसको कहते हैं, आर्टिकल 112 क्या है, कुछ भी आ सकता है आपका, किस आर्टिकल में मेंशन है। या फिर आपसे ये क्वेश्चन आ सकता है कि भैया सबसे पहली बार बजट किसने पेश किया था, ब्रिटिश कॉलोनियल का बजट किसने पेश किया था। तो बहुत सारे क्वेश्चन आपसे बनते हैं यहाँ से, हिस्ट्री और करंट ये दोनों को आपको कवर करके रखना होगा अपने आप को। फिर आता है दोस्तों payment bank and small finance bank. इस ये टॉपिक आपके रिटन एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे difference between payment and small finance bank, कोई तीन डिफरेंस बताओ। क्या payments bank CRAR maintain करता है, करार मेंटेन करता है, ठीक है, अगर करता है तो क्यों, क्योंकि ये तो लोन देता नहीं है पेमेंट्स बैंक, तो क्यों मेंटेन करता है। स्मॉल फाइनेंस बैंक क्या है, स्मॉल फाइनेंस बैंक किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया, स्मॉल फाइनेंस बैंक में क्या कोई लिमिटेशंस है बैंक डिपॉजिट करने के लिए, एंड ऑल, बहुत सारी चीजें हैं जो आपसे डिस्कस की जाएंगी यहां पर। ओके, फिर आता है दोस्तों आपके सामने ये पॉइंट्स हैं, ये जो देखो आपको हम बता दें टाइप्स ऑफ अकाउंट आप पढ़ लोगे, बैंकिंग टर्मिनोलॉजीज एक या दो नंबर के क्वेश्चन, एक, एक या दो, एक या दो नंबर बोले, माफ कीजिएगा, एक या दो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। टाइप्स ऑफ बैंकिंग की बात करें, यूनिवर्सल बैंकिंग क्या होता है, रिटेल बैंकिंग क्या होता है, पारा बैंकिंग क्या होता है, ईटीसी, ये सारे। Types of money, M zero, M one, M two, M three. अगर आपने बोला हम इकोनॉमिक्स सेक्शन से हैं, इकोनॉमिक्स मेरा बैक ग्रेजुएशन है, तो आपसे क्वेश्चन काउंटर होगा टाइप्स ऑफ मनी से, इस बात के लिए तैयार रहो आप, ठीक है। डेरिवेटिव्स अभी तक तो आया नहीं, पिछले के पिछले साल आपके डेरिवेटिव से रिटन एग्जाम में भी क्वेश्चन था और इंटरव्यू में भी क्वेश्चन था, बट अभी तो आया नहीं। बहरहाल हम दो साल का टारगेट लेके चलते हैं, तो बट डेरिवेटिव्स पूछा जा सकता है, जरूरी नहीं आपका आए, ये बीकॉम वाले कैंडिडेट से ज्यादा काउंटर होते हैं। एनपीसीआई एंड प्रोडक्ट, एनपीसीआई और उसके प्रोडक्ट के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, जैसे यूपीआई एंड यूपीआई लाइट में डिफरेंस क्या है, what is the difference between IMPS and UPI, what is the difference between NEFT and RTGS. ये एनपीसीआई का प्रोडक्ट नहीं है बहरहाल फिर भी, ठीक है। एनपीसीआई के चार प्रोडक्ट के बारे में बताओ, पांच प्रोडक्ट के बारे में बताओ, एक एक लाइन में एक्सप्लेन करो। यूपीआई किस ईयर में आया था, आईएमपीएस किस ईयर में आया था, एनईटीसी किस ईयर में आया था, एनईटीसी आरएफआईडी, सॉरी एनईटीसी में फास्टैग है, फास्टैग किस नेटवर्क पे वर्क करता है। तो ये सारी चीजें आपको अपडेट रखनी होगी एनपीसीआई के बारे में, इसके प्रोडक्ट को आपको अच्छे से कवर करके जाना होगा। यानी कह सकती हूँ कि आपका भी कोई कुछ भी बताया नहीं गया किस एग्जाम डेट क्या है, इंटरव्यू डेट क्या होगा, कॉल लेटर कब रिलीज होगा, कुछ भी नहीं पता, ब्लैंक हो आप। तो अभी आपका टारगेट यही होना चाहिए कि सारे बैंकिंग के टर्म्स आपको कवर होने चाहिए। बैंकिंग टर्म्स बहुत क्रूशियल और बहुत इंपॉर्टेंट है डियर। अगर आपको नहीं पता तो बहुत प्रॉब्लम नहीं है, सॉरी बोल के निकल सकते हो, बट आप यार क्यों सॉरी बोलना जब हमें वो चीजें पता है और हम एक या दो लाइन में एक्सप्लेन कर सकते हैं तो अच्छी बात है ना, ठीक है। तो इस चीज के लिए आपको तैयार रहना होगा, जहां तक मेरा मानना है। आप में से बहुत सारे लोग होंगे बीटेक, या फिर आप लोग बहुत सारे होंगे बीएससी होंगे, बीए होंगे, ठीक है, जिनका निकला होगा, ठीक है। बट आप लोगों से जरूरी नहीं है आप लोगों से क्वेश्चन बैंकिंग का ना आए, आपसे उम्मीद करता है पैनल कि आप बताओगे, आपको बेसिक तो पता ही होना चाहिए, क्योंकि देखो आपका नॉलेज नहीं चेक हो रहा वहां पे, क्योंकि आपने नॉलेज अपने आप को दिखा रखा है, आपके पास कितने नॉलेज थे तभी आपने प्रीलिम्स और मेंस क्वालिफाई किया उनको। तो बहुत सारी चीजें हैं, ये चीजें हम आपको क्लास में और डिस्कस कराएंगे, आपके पेड बैचेज में भी कवर कराएंगे। मेरी क्लासेस दो या तीन क्लासेस और होंगी मेरी अभी पेड बैचेज में, यूट्यूब पे तो हम आपसे मिलते ही रहेंगे डेली के डेली। तो इस चीज के लिए ध्यान रखना है। तो गाइस आई होप कि आपको ये सारी चीजें क्लियर होंगी। आपको बताना चाहेंगे पीआईडीएफ इस स्कीम के बारे में पढ़ना होगा। पीआईडीएफ स्कीम ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको अभी, ठीक है, इस पूछा जा सकता है। आपके पीएम विश्वकर्मा, पीएम सूर्योदय योजना, ये सारी चीजें आपको कवर करके जानी है। सुरक्षा बीमा, जीवन ज्योति, अटल पेंशन, मुद्रा, मुद्रा, मुद्रा को हल्के में नहीं लेना, या हर साल इंटरव्यू में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। जनधन योजना हर साल इंटरव्यू में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, तो इस चीज को ध्यान रखना है। तो एंड आई होप कि गाइस आपको क्लियर होगा, ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। हम आपको कल से नए नए टॉपिक और जो आपके मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे कल में। तब तक के लिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, हम आपसे विदा लेते हैं। Thank you guys and best of luck. आप सभी लोग डेली जुड़ो, हम आपको डेली अपडेट कराएंगे कोई ना कोई टॉपिक। आपको बता दें दोस्तों, आप हमारे इंटरव्यू बैच में भी जुड़ सकते हो। आपको बैच कोड अप्लाई करना है, वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के आप एनरोल करा सकते हो। यहां पर हमारे पैनल की क्लासेस तो होंगी ही होंगी, साथ ही मेरी भी बैंकिंग का करंट अफेयर्स की क्लासेस होंगी, और आ, एक क्लास होगा जो एसबीआई पीओ के ऊपर बेस्ड होगा, जो बच्चों ने बच्चों से क्वेश्चन किया गया था उनके क्वेश्चन हम आपसे डिस्कस करेंगे, ताकि वो क्या होगा, एक एक हमारा एक रोड मैप बन जाएगा कि हाँ इस इस इन, इन, इन ऐसे ऐसे क्वेश्चंस अगर हमसे पूछा गया तो हम कैसा जवाब दे सकते हैं। अपने आप को मोल्ड कर सकते हो उस तरह से, रट्टा नहीं मारना आपको, बस अपने आप को तैयार कर सकते हो इस चीज के लिए, उस सिचुएशन के लिए आप तैयार रहोगे, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हैं, आप जुड़ो एंड यूट्यूब पे क्लासेस तो होंगी ही होंगी, तो आप ये जाके इनरोल करा सकते हो। आपको जाना है adda247 dot com पर, वहां पर जाना है IBPS PO सेक्शन में। पीओ सेक्शन में जाके आपको दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा IBPS PO complete interview preparation with one on one mock session. इसके साथ जाके इसके ऊपर क्लिक करना, बाय now पर जाना है, आपको ये कूपन कोड अप्लाई करना है, देन आपको ये कूपन कोड लगा के आपको ये बैच 2200 के अप्रॉक्स हो जाएगा। और एक चीज और बता दें, ये अड्डा के एप्लीकेशन के थ्रू जाओगे तो, अगर वेब के थ्रू जा रहे हो तो ये प्राइस आपको 2299 का पड़ेगा, यानी कि twenty two डबल नाइन, यानी कि बाईस सौ निन्यानवे रुपए का। एनीवे आप देख सकते हो, आपकी कॉल है, ठीक है, आपको कोड याद रखना है थ्री जीरो सेवन। तो thank you guys and best of luck. आप सभी लोग डेली जुड़ो, हम डेली आपके लिए क्लासेस लेके आते रहेंगे एंड टाइमिंग थोड़ा अप एंड डाउन हो सकता है। तो thank you guys, love you and bye, Mahadev.